असलामकूम, कैसे हैं आप लोग, ठीक ठाग, खेरियत से, आज हमारे घर जी party हो रही है, देशी party हो रही है, तिक्का party हो रही है, और साथ में तंदूर की रोटी हो रही है, तो आपको दिखाते हैं कि हम किस तरीके से तिक्का party celebrate करते हैं, आज का जो ब्लैन था वह शफीक का और खलफान का था उन्होंने सोचा कि चलें तिकाप पाटी करते हैं बशाकाल है लेकिन फिर भी ग्रिल पर जो भी चीज बनाते हैं तो वह खाई जाती है वह मज़े की होती है तो यहां पर मेरे बैक साइड पे शफीक बैठे हुए और लगे हुए है अपने काम पे शफीक तके बना रहे हो कितनी सीखे बना रहे हो बहुत सारी है ना काफी सारी सीखे है इस पे मेरे लिए कितनी होंगी सब है किवाँ भाइवाँ क्पाटे मैं ली सारी की सारे महें की जा करते है। और ये तक्रीमन एक-एक सीख पें तीन-थीन तिक्टे आ रहे हैं तीन-थीन, चार चार आ रहे हैं शफीक गर्मी के मौसम में फिर कैसे आप मैनेज करेंगे कर लेंगे पक्का अच्छा अब ये कुछ एन दो तीन सीखे जो है क्मोरल कि नहीं रहे हैं और बाकी जो है वो साथ जो है वो कर ते रहेंगे फीक है मैं पी हल्प कराऊंगी और बाहिर जो है वो बच्च ziet लगे हो हैं بच्चों को देखते हैं कि बच्चे क्या कर तो जो बढूर है। जीखी बना रहे है। जीखी बना रहे है। अच्छा। मौसम बना हुए बारिश का पिछले कई दिनों से लेकिन बारिश नहीं हो रही। अल्लाद आल्ला रहमत की बारिश बरसा दे। और ये मेरे पीछे जो है वो बच्चे लग्यों है। खलफान ये कोईले वगयरा सेट करने आते हैं आपको। जी। तो कैसे करोगे सबसे पहले। सबसे पहले कोईला। कोईला। पहले आग लगाएंगे इससे कोईला करेंगे। अच्छा। पहले भी किये कभी। अच्छा। और ये खलफान अभी लगा हुए। गरम करने में उसके बाद फिर देखते हैं कि हमें किती देर लगती है। चले मैं आपको साथ साथ वह तंदूर भी दिखा देती हूं। जिस पर हम रोटिया बना रहे हैं। आपको दिखा देती हूं। चले मेरे साथ। और ये रहा हमारा दंदूर। दंदूर में रोटिया लगी हुए। ज़रा हटा के दिखाए न मुझे। वाव भी वाँ माशाला। थोड़ा सा थाए। माशाला। पांच रोटिया लगा हुए। एक टाइम में पांच लगा लेती है न। अच्छा माशाला जी। और इसमें अभी कोई बनी तो नहीं है। अभी नहीं बनी न। ठीक है। जब बन जाएगी तो फिर आपको दिखाते हैं। जी तो रोटिया अभी लगी हुई है और अभी हमने निकाली रही है। अभी जब वो बन जाएंगी सुर्फ सुर्फ हो जाएंगी। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कैसी लगती है। हां जी यह यहां पे आप देख रहे हैं कि रोटिया जो हैं यह हमने तंदूर से भी निकाल ली है। और अभी तंदूर के बाहर रखी हैं क्योंकि उसका जो बैक साइड है वो थोड़ा सा कच्चा कच्चा है। यह फ्रेंट देखें जबरदस्त और बैक साइड दिखा दें। बैक साइड भी बन गया। तो यहां पर शाम की अजान अभी हो रही है। शाम की अजान के बाद दुबार आपसे होती है मुलाकात। इस पर पेट्रॉल या मटी का तेल वगएर डाला था। नहीं होगा ना देखो पहले भी वो जल के फिर बुझ गया था। जान की अजान की अजान की आपके अजान की दूबार लाएं। कि उपकाद इस तरह की एमर्जनसी भी हो जाती है पाइव त्षिए में दो दोत गाइव थे भड़ें आपकेज़ में दोत आपकेजी आपकेज़ पीजिए थे अगर पीज़ दो पना यार लेड़ भाइव लेड़ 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 आंगीठी गरम हो भी यही चलो जी भी चलो माहौल जरा हम हो रहा है और जी अब इसमें सीखे डाल रहे हैं और कितनी रख दी है पांच सीखे रख दी हैं पांच बना ली हैं और बाकी जो है वो रखी हुई हैं कोईले बड़ी मुश्किल से जले हैं कोईले नहीं जल रहे थे और उपर से गर्मी भी थी लेकिन फिर भी शफीक और खलपान की मेहनत कि उन्होंने बिला आखिर काम्यावी हासिल कर लिये हैं वो कहते हैं जहां चाह है तो वहां रहा है तो उन्होंने भी अपने लिए राव बना लिये हैं अब बन गई है कैसी बनी है हां जबर्दस अब इसको टेस्ट करते हैं न कि टेस्ट करते हैं कि कैसी है मजएदार गरा मैं गरा मैं गरा गरा को गरा मैं गरम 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 वेरी टेस्टी अच्छा जी तो हमारी जो तिका पाठी थी वो तो हो गई और बहुत बज़ा आया बहुत energy किया और अभी ज Communion अभी जो है ये कडाई ये चल रही है ये भी तख़ कि ये सलमान ने जो है वह बार्बीक्यू से मिक्स कर दीए और इसने कडाई बना लीए तो इसको जो है इस तरीके से छलक है इसको जो है बार्बीक्यू आए लेकिन ख़िया फिद पसंद है ने प्रेशन हैं वह बतारा कि चलें जी आपको आज का मेरा व्लॉग कैसे लगा मुझे जरूर बिताईएगा कमेंट करके और ताकि मैं आगे भी आपकी लिए चचे व्लॉग्स बनाती रहूं चलें मुझे इजासत रहें खुश रहें आबाद रहें अला आफेस